रिष्णेदार बहुत हैं पर मन से सच्चा कोई नहीं है। बाहर से सब भले दिखते हैं पर अंदर से अच्छा कोई नहीं है। सोच समझ कर किसी को अपने मन की बात बताना क्योंकि ये रिकॉर्डिंग और स्क्रीन शॉट का जमाना है। आपकी ये सोच गलत है कि लोग रोएंगे आपकी गैर मौझूदगी में। मैंने मुर्दे के पीछे चलती भीड में भी लोगों को हसते देखा है। सबको अपना सुक सबसे पहले प्यारा होता है। दूसरे की फिक्र फुर्सत की चीज़ होती है। दूसरों से सम्मान की अपेक्षा मत करो तो कि ये तुमें बहुत कमजोर बनाता है। जब परिस्तियों को बदलना मुम्किन नहों तो मन की इस्ति को बदल लीजिए। सब अपने आप बदल जाएगा। जिसके साथ उपर वाला होता है। नीचे वाले उसका कुछ नहीं बिगार सकते। जो अपने लिए नियम नहीं बनाते हैं। उन्हें दूसरों के नियमों पर चलना पड़ता है। माव चाहे बार-बार कीजिए। लेकिन विश्वास सिर्फ और सिर्फ एक बार कीजी। हम किसी की जरूरत हो सकते हैं, आदत भी हो सकते हैं। लेकिन हकीकत में किसी के लिए हम जरूरी नहीं होते। मुझे हमारे रिष्टे में वो तीसरा शक्स बिलकुल पसंद नहीं था। लेकिन बाद में पता चला, वो तीसरा शक्स मैं ही था, नफरत नहीं है तुझसे, लेकिन अब महबबत भी नहीं है, पिछरने का दुख तो बहुत है, पर अब मिलने की चाहत भी नहीं है, कभी निराश मत बैठो, भार मत मानो, क्या पता, कल आपकी जिंदगी का सबसे बहतर तीन दिन हो, अपनी ही महबबत से मुकरना पड़ा मुझे, जब उसे किसी और के लिए रोते हुए देखा, तुझ में मैं ना सही तो क्या हुआ, मुझ में तो तुम बेशुमार हो, इजहार से नहीं, इंतजार से पता चलता है, कि महबबत कितनी गहरी है, खुद को खो दि या हमने अपनों को मनाते मनाते, और लोग कुछते हैं, कोई तकलीफ तो नहीं, बड़ा होकर आखिर क्या मिला, दिमाग में बोच और दिल में गम, आश्वो बच्पन हम फिर से जी पाते, कुछ रिश्टे अजनबी हो तो ही अच्छा हो, जान पहचान, वो जान ही ले ले किसे निकालेंगे हम तुम्हारे ख्याल को अपने दिल से, हमारे तो हर ख्याल में बस तुम्हारा ही ख्याल है, फिक्र है इज़त की तो महबबत छोड़ दो जनाब, जाओंगे इश्क की गली में, तो चर्चे जरूर होंगे, कितना मुश्किल होता है न, एक शक्स को कबूल जाने की दुआ करना, मजबूरियां मत सुनाओ, ये कबूल करो, कि तुम बेवफा हो, क्या शिक्वा करें हम अपनी किस्मत का, वो लोग भी बदल गए, जो कभी कहते थे, कि यकीन करो, हम सबकी तरह नहीं हैं, जिन्दगी में गलत लोग ही, अक्सर सही सबक दे जा कि वो कुदरत आपको पहले से कुछ बहतर देना चाहती है, मुसीबत में फस जाने पर मनुश्यकों ग्रह दोश, वास्तु दोश, पित्र दोश, शनी दोश, काल सरप दोश सब दिखाई देने लगते हैं, केवल खुद का दोश नहीं दिखाई देता, खुद को काट कर भी रख दोगे, तो भी ये दुनिया आपसे खुश नहीं होगी, इसलिए वो करो जो आपका दिल चाहे, वो मत करो जो दुनिया चाहे, क्योंकि दुनिया की पसंद को बदलने में वक्त नहीं लगता है, ना शिकायत किसी से, ना किसी से अन्बन है, बस जिन्दगी में अब थो सबसे दूर खड़े नजर आते हैं, किसी से प्रेम करना जितना आसान है, उसी से प्रेम करते रहना उतना ही कठिन है, और यहीं वो मोड है, जहां हमें पता चलता है, कि कौन हमें सच्चा प्यार करता है, जो आपकी जिन्दगी से जाना चाहता है, उसे रास्ता दो, अगर उसे रुकने का वास्ता दोगे तो वो आपकी कभी इज़त नहीं करेगा इस दुनिया में कोई किसी का हमदर्द नहीं होता लाश को शमशान में रखकर अपने ही पूछते हैं अभी और कितना वक्त लगेगा अपने मन की किताब को आप ऐसे व्यक्ति के पास ही खोलना जो पढ़ने के बाद आपको समझ सके याद आना और याद करना दोनों अलग-अलग बाते हैं याद हम उन्हें करते हैं जो हमारे अपने होते हैं और याद हम उन्हें आते हैं जो हमें अपना समझते हैं दिल और दिमाग की जंग में नींद की मौत बे फिजूल ही हो जाती है धन से हम जीवन की सारी सुक सुविधा तो हासल कर सकते हैं पर जीवन में सुकून केवल अच्छे कर्मों से ही मिलता है मेरी मानों तो अकेले ही रहो ना कोई हर्ट करेगा ना कोई रुलाएगा ना कोई अपना बनाएगा और ना ही कोई छोड़ कर जाएगा आप किसी के लिए चाहे अपना वजूद भी दाओं पर लगा दो वह तब तक आपका है जब तक आप उसके काम के हिम जिस दिन आप उसके काम के नहीं रहोगे या कोई गलती घर दोगे उस दिन वो आपकी सारी अच्छाईयां भुलाकर आपको अपनी आउकाद दिखा देगा जिन्दगी तो सब के पास है पर यहां हर कोई जिन्दा नहीं है जिन्दगी दोस्तों से नापी जाती है और तरक्की दुश्मनों से जिनसे कोई उम्मीद नहीं होती अक्सर वही लोग पुरे वक्त में साथ निभा जाते हैं शक का कोई इलाज नहीं चरित्र का कोई प्रमाण नहीं मौन से भेतर साधन नहीं और शब्द से तीखे बाण नहीं फुरसत में याद करते हो तो रहने दो हम तनहा जरूर है लेकिन फिजूल नहीं बोले गए शब्द गुजरा हुआ वक्त और तुटा हुआ भरोसा कभी वापस नहीं आता इस्जत और लट दोनों तयार रखो जो जिसके लायक हो दे दिया करो जो अंधेरे से गुजर चुके हैं बस वो ही समझते हैं कि जब कुछ भी नजर ना आए तो क्या-क्या दिखाई दे जाता है लोग आपकी कदर तभी करेंगे जब आप उनको उन्ही की ही तरह अंधेखा करना सीख जाओ दुखाने से पहले ही दुखी हो जाने वाला व्यक्ती आवश्यक्ता से अधिक दुख भोगता है कहां मिलता है कभी कोई समझने वाला जो भी मिलता है समझा के चला जाता है क्रोध बुरा होता है पर जहां जरूरत हो वहां दिखाना ही चाहिए नहीं तो गलत करने वाले को एहसास ही नहीं होगा यह वो गलत कर रहा है और वो हमेशा आपके साथ वैसा ही वहवार करता रहेगा बहुत सी गलतियां होई जिन्दगी में, लेकिन जो गलतियां लोगों को पहचानने में हुई, उनका नुकसान सबसे जादा हुआ है दिखावा और जूट बोलकर वहवार बनाने से अच्छा है, सच बोलकर दुश्मन बना लो, तुम्हारे साथ कभी विश्वास गहात नहीं होगा जब रिष्टे रुलाने लगे, तो इग्नोर करना सिखो, जिन्दगी बहुत आसान हो जाएगी कहते हैं किसी को जादा सोचो, तो वो क्वाबों में आ जाता है फिर जादा चाहने से वो जिन्दगी में क्यों नहीं आता सही दिशा और सही समय का ग्यान न हो, तो उकता हुआ सूरज भी डूपता हुआ दिखाई देता है प्रशंसा चाहे जितनी भी करो, लेकिन अपमान बहुत सोच समझ कर करना चाहिए क्योंकि अपमान वो रिण है, जो हर कोई अवसर मिलने पर ब्यात सहित अवश्य चुकाता है केवल दो चीजों से इनसान सारी रिष्टों को खो देता है एक गलत फहमी और दूसरा इनसान का अभिमान नफरतों में क्या रखा है प्रेम और खुशी से जीना सीखो क्योंकि ये दुनिया ना तो हमारा घर है और ना ही आपका ठिकाना है याद रहे, दूसरा मौका सरफ कहानिया देती है जिन्दगी नहीं, सोच अच्छी रखो लोग अपने आप अच्छे लगने लगेंगे नियत अच्छी रखो, काम अपने आप ठीक होने लगेंगे यकीन रखना, उपर वाले के फैसले हमारे फैसलों से जादा बहतर होते हैं जो आप से चलते हैं, उनसे कभी नफरत मत करना क्योंकि यही वो लोग हैं, जो आपको एहसास कराते हैं कि आप उनसे बहतर हैं माफी गलतियों की होती है, दोखे की नहीं जिनका हरदय प्रेम से भरा हो वो दूसरे के हिर्दे में प्रेम से भरने के लिए सक्षम हो जाता है जिसके मन का भाव सच्चा होता है उसका हर काम अच्छा होता है दिल में हर रास दबा कर रखते हैं ओटो पर मुस्कुराहट सजा कर रखते हैं ये दुनिया सरफ खुशी में साथ देती है इसलिए हम अपने आंसों को छुपा कर रखते हैं इनसान सरफ एक ही बात से अकेला पड़ जाता है जब उसके अपने ही उसका साथ छोड़ देते हैं लोग उस वक्त तक अच्छे दिखते हैं जब तक उनकी सच्चाई आप से छुपी हो आपके दुख आपके ही रहेंगे आप चाहे आप इसको सुनाओ या उसको सुनाओगे